Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें और आप करेंगे, ठीक है। आपको इतना अच्छा जो पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। सो आज आपने जनरल, हम लोगों ने General Characteristics of Platyhelminthes को कंटिन्यू करना है, पर इसके पहले मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें रिवाइज करवा दूँ। मैंने आपको पढ़ाया था प्लेटीहेल्मिन्थ्स के एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में, जिसमें मैंने आपको बताया था कि उनके पास होती हैं फ्लेम सेल्स। फ्लेम सेल्स जो होती हैं ये किडनी की तरह बिहेव करती हैं। किडनी में हमेशा आपको पता है कि जो ब्लड जाता है वो ब्लड कैसा होता है, उस ब्लड में बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी होती हैं और बहुत सारी बुरी चीज़ें भी होती हैं। बुरी चीज़ों को किडनी फिल्टर करके बाहर कर देती है। वैसे ही इनके बॉडी में पूरा एक्सक्रीटरी जो है ऑर्गन, जिसे आप कहते हैं प्रोटोनेफ्रीडिया, वो पूरे बॉडी में ऐसा ऊपर से नीचे तक फैला होता है। इन प्रोटोनेफ्रीडियास के अंदर, which is a branch tubule like structure, इसके अंदर पाई जाती हैं ये फ्लेम सेल्स, ठीक है। ये फ्लेम सेल्स के अंदर होती हैं सीलिया, जो कि इसका कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर होती है। फ्लेम सेल्स में सीलिया का अरेंजमेंट बिल्कुल जलते हुए आग की तरह होता है। पानी, जब भी कोई चीज़ गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी जो इनके पास, जो इनका एलिमेंट्री कैनाल है, जब खाना डाइजेस्ट होता है, डाइजेस्ट होने के बाद जितना भी मटेरियल है, जितना भी वेस्ट है, वो सब फ्लेम सेल्स के पास जाता है। फ्लेम सेल्स में उसमें भी अगर कोई अच्छा मटेरियल है तो वो वापस से सीलिया उसे रोक लेता है और फिर उसे बॉडी में भेज देता है। बाकी सारी चीज़ों को एक्सक्रीटरी पोर जो उनके पूरे बॉडी में या इमीडिएटली फ्लेम सेल्स के बाहर बाद में जुड़े होते हैं, उससे अपन लोग बाहर कर देते हैं, ठीक है। आई बात समझ में। फिर हम लोगों ने क्या पढ़ा था, स्केलेटल सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम इनके पास नहीं होता। रेस्पिरेशन जो है जनरल बॉडी सरफेस से होता है। इनकी बॉडी में फ्लेम सेल्स ऑस्मो रेगुलेशन करने का काम करती हैं। इन्हें आप, अ, जो है तो सोलेनोसाइट्स भी कहते हैं। जनरली आपके, जनरली क्या हमेशा ही आपके जो फ्लैटवॉर्म्स रहते हैं वो अमोनोटेलिक होते हैं। बहुत सारे फ्लैटवॉर्म्स ऐसे भी होते हैं जैसे टीनिया सोलियम, ये इंटेस्टाइन में रहते हैं और ये एनारोबिक रेस्पिरेशन करते हैं। इन ये क्या होते हैं, ये एसिलोमेट होते हैं क्योंकि इनके पास मीजोडर्म सॉलिड होती है जिसकी वजह से सीलोम नहीं होता, ठीक है। इनकी बॉडी में जो बॉडी प्लान होता है, इनके में माउथ होता है पर एनस नहीं होता। वो भी माउथ आपने कहाँ देखा है, बॉडी के मिडिल सरफेस पे देखा है। डाइजेस्टिव सिस्टम है बट एनस नहीं है, ठीक है। उसके बाद इनका जो नर्वस सिस्टम होता है वो बहुत ही प्रिमिटिव टाइप का और लैडर लाइक नर्वस सिस्टम होता है, जिसमें हेड जो है पाया जाता है। हेड में होते हैं cerebral ganglia which is a group of cytons, और उसके बाद उन्हीं के बीच बीच में प्रेजेंट होते हैं ट्रांसवर्स गैंग्लिया, ठीक है। बॉडी वॉल मैंने आपको बताया क्यूटिकल होता है इनमें, ठीक है। फिर मैंने हुक्स एंड सकर्स के बारे में बताया, सिमेट्री बायलेटरल होती है, लोकोमोशन जो है जनरली नहीं करते और करते भी हैं फ्री लिविंग फॉर्म तो सीलिया की मदद से, ठीक है। Germ layer triploblastic, level of organisation, organ level, स्टडी ऑफ वॉर्म्स को आप कहते हैं हेलमिंथोलॉजी। ये free living, terrestrial, fresh water और पैरासिटिक हो सकते हैं। तो इतनी सारी चीज़ें अपन लोगों ने समझ ली थी, इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं होना चाहिए, और अगर है तो लेक्चर को बार बार पॉज रिज्यूम पॉज रिज्यूम कर करके देखो, अच्छी तरीके से चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो चलो देरी नहीं करते, देर भाई देर नहीं करना चाहिए, ठीक है। So let's start with the another characteristics of the Platyhelminthes which is the sexes and the reproductive system, ठीक है। ध्यान से समझिए, ध्यान से देखिए, देखिए क्योंकि बड़ा ही बहुत ज़रूरी चीज़ बता रही हूँ, ठीक है। देखिए सेक्सेस जो है वैसे तो है जनरली हर जो वॉर्म होता है वो बाइसेक्सुअल होता है। कैसा होता है? बाइसेक्सुअल होता है। बाइसेक्सुअल का मतलब क्या होता है? बाइसेक्सुअल का मतलब होता है हर्माफ्रोडाइट, ठीक है। कैसा होता है? बाइसेक्सुअल का मतलब होता है हर्माफ्रोडाइट। ये चीज याद रखिए कि ये होते हैं बाइसेक्सुअल, इसका मतलब हर्माफ्रोडाइट होते हैं। इसका मतलब ये है कि इनकी बॉडी में मेल और फीमेल एक ही बॉडी में पाए जाते हैं, ठीक है। Okay, so they are bisexual but they are protoandrous, जो कि मैंने पहले ही आपको बताया था कि जब बॉडी में मेल पार्ट पहले डेवलप हो और फीमेल पार्ट बाद में डेवलप हो तो इसे हम प्रोटोएंड्रस बॉडी कहते हैं। सो, इनके में मेल पहले डेवलप होता है, फीमेल बाद में डेवलप होता है, या टेस्टिस पहले डेवलप होती है और ओवरी बाद में डेवलप होती है, ठीक है। उसके बाद ये बाइसेक्सुअल होते हैं। पर अगर मैं बात करूं सिस्टोजोमा की, ठीक है, किसकी बात करूं? सिस्टोजोमा की बात करूं बच्चों, तो सिस्टोजोमा में ध्यान से समझना मेरी बात को, सिस्टोजोमा में मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं या नॉट एग्जैक्टली अलग-अलग होते हैं, दे आर पार्शियली अटैच्ड, ठीक है, दे आर पार्शियली अटैच्ड मतलब ये कि फीमेल जो होती है वो मेल के अंदर आधा बाहर आधा अंदर होती है। मेल के पास गायनाकोफोर, या ये जो है मेल के थ्रू के कैसे बॉडी के अंदर जाती है, थ्रू द गायनाकोफोरिक कैनाल, ठीक है। तो मेल और फीमेल इसमें अलग अलग होते हैं but they are partially attach, तो इन्हें हम एग्जैक्टली अलग अलग नहीं कह सकते। पर ये बाइसेक्सुअल भी तो नहीं है कि दोनों एक ही बॉडी में हो, तो दोनों अलग अलग बॉडी में पार्शियली अटैच रहते हैं थ्रू द गायनेकोफोरिक कैनाल, ठीक है। आई बात समझ में? अब अगर मैं बात करूं इसके रिप्रोडक्शन की बच्चों, किसकी बात करूं भैया? ये तो हो गया कि सेक्सेस कैसे है। अगर मैं इसकी बात करूं रिप्रोडक्शन की बात करूं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, इधर देखते जाइए, अगर बहुत गर्मी है तो ध्यान से देखो फटाफट, ठीक है। तो इनकी अगर मैं रिप्रोडक्शन की बात करूं तो रिप्रोडक्शन जो होता है बेसिकली दो प्रकार का हो सकता है इनका रिप्रोडक्शन, ठीक है। एक रिप्रोडक्शन का टाइप क्या है, एसेक्सुअल, ठीक है, तो इनका रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल भी हो सकता है और इनका रिप्रोडक्शन सेक्सुअल भी हो सकता है, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एसेक्सुअल दोनों टाइप का रिप्रोडक्शन हो सकता है।
एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो सकता है ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन के थ्रू। कैसे हो सकता है? ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन के थ्रू, ठीक है। ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन मतलब कैसा? सपोज that कि ये आपका क्या है, ये आपका प्लेनेरिया है, ठीक है। सपोज that कि ये क्या है, आपका प्लेनेरिया है, ठीक है। अब यहाँ इस बोर्ड का प्रॉब्लम यही है बच्चों कि अब मान लो कि ये यहाँ से आपने डिवाइड करना है, ठीक है। अब यहाँ से आपने डिवाइड कर दिया, तो जब आप आगे गए तो आपके ये आई स्पॉट कभी ना भूलना, अगर आप प्लेनेरिया बना रहे हो तो you have to remember the eye spot, otherwise वो गलत हो जाएगा। यहाँ से जब आपने काटा तो आपने देखा कि we have two separate daughter cells of planaria. अच्छा, एक चीज मैं आपको और बता दूं कि प्लेनेरिया के पास बहुत ही भयंकर, बिल्लू भयंकर टाइप की, ठीक है, प्लेनेरिया के पास बहुत ही खतरनाक रीजनरेशन पावर होती है, खतरनाक, भयंकर, बताएंगे अभी उसके बारे में। तो इवन मैं कहूँ animal kingdom में सबसे ज्यादा हाईएस्ट जो रीजनरेशन पावर होती है वो एक्चुअली प्लेनेरिया के पास ही होती है, ठीक है, प्लेनेरिया के पास ही होती है। ओके, नाउ अब मेरी बात को ध्यान समझो, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ये बहुत ही अलग वे में करते हैं, बड़ा अजीब किस्म का है। जैसे वैसे तो इनका मेल और फीमेल एक ही बॉडी में है, पर जनरली क्या होता है, भले ही मेल और फीमेल एक बॉडी में, जो कि मैंने पहले आपको बताया भी था, भले ही मेल और फीमेल एक बॉडी में हो तो क्या हुआ, मेरी बात समझे आप, भले ही मेल और फीमेल, ठीक है, दिमाग में घुस रहा है कि आया टकराया और रिफ्लेक्स एक्शन होता जा रहा है, ठीक है, तो ध्यान समझो, भले ही मेल और फीमेल एक ही बॉडी में क्यों ना हो मेरे बच्चों, पर हमेशा जो है आ, क्या करता है वो दूसरे प्लेनेरिया से फ्यूज होकर उसका जो है फीमेल पार्ट मेल पार्ट लेता है, ठीक है। तो भले ही मेल और फीमेल है तो क्या हुआ, दिक्कत है, पर फिर भी जो है वो दूसरे का लेता है। जनरली सेल्फ फर्टिलाइजेशन मतलब उसी का मेल और फीमेल वहीं पर फर्टिलाइज हो जाए, थोड़ा कम होता है। तो इनके में मेल और फीमेल जो है वो रिप्रोडक्शन जो है आ, मतलब मेल के पास एक पार्ट के पास भले ही दोनों प्लेनेरिया हो तो क्या हुआ, पर फिर भी वो फ्यूज दूसरे के साथ ही होता है। बहुत ही ज़्यादा खतरनाक क्रिएचर है इसका तो, ठीक है। सो इनका अगर आप प्लेनेरिया का देखें तो इट इज़ लाइक दिस, ठीक है, it is like this, okay, ठीक है, देख रहे हैं आप लोग, okay, so it is like this only, okay. So ये क्या हो गया कि ये क्या करते हैं, फिर यहाँ से ऐसा ट्रांसफर करके फर्टिलाइज हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अपना जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर कर दो, ये इधर कर देगा, ये इधर कर देगा, ठीक है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी हो सकता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी हो सकता है, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए फर्टिलाइजेशन में भी सेल्फ और क्रॉस फर्टिलाइजेशन एंड इंटरनल, ठीक है।
नॉर्मली सीलेंट्रेटा ये जो पानी में रहने वाले जीव होते हैं बच्चों, ठीक है, नॉर्मली जो पानी वाले जो जीव होते हैं उनके साथ प्रॉब्लम है, दे दो बाहर फेंक दो, ठीक है, तुम दे दो ओवा, तुम दे दो स्पर्म, दोनों जाके बाहर फर्टिलाइज हो जाएंगे, बाहर जायगोट बन जाएगा, बाहर डेवलपमेंट हो जाएगा और बाहर डेवलपमेंट होकर लार्वा बन जाएगा, लार्वा से एडल्ट हो जाएगा। अब अगर एक बार अब इसमें ऐसा थोड़ी होता है कि भैया ऐसा है कि पहले आपने एग बना लो, फर्टिलाइज करके फिर बॉडी के अंदर आ जाओ, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो इनकी बॉडी में हो सकता है कि क्रॉस फर्टिलाइजेशन हो। क्रॉस का मतलब ये है कि मेल और फीमेल उसी बॉडी का इंटरनल फर्टिलाइजेशन तो होगा ही, अगर ये ट्रांसफर करें तो भी ठीक है और नहीं ट्रांसफर करें तो भी। तो इनके में सेल्फ भी फर्टिलाइजेशन हो सकता है और क्रॉस भी हो सकता है। सेल्फ का मतलब ये है क्योंकि ये हर्माफ्रोडाइट है तो मेल और फीमेल तो एक ही बॉडी में, तो वो वहीं पे फर्टिलाइज करके जाइगोट बना ले और फिर निकाल दे। ऐसा भी हो सकता है कि दोनों आपस में जुड़ जाएं, फिर एक दूसरे को अपने गैमीट्स ट्रांसफर करें और फिर फर्टिलाइजेशन हो। पर अल्टीमेटली क्वेश्चन हमारा यही है कि कैसा फर्टिलाइजेशन होगा, तो it always been internal, external fertilization नहीं होता है, ठीक है। So they have both type of reproduction, asexual, sexual, asexual transverse binary fission, sexual by the cross and self fertilization, ठीक है। नाउ आगे आ जाइए, ये इसका थोड़ा सा रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, देखिए दिस इज द ओवरी, ठीक है, ये ओवरी दिख रही है आपको, ये ओवरी दिख रही है, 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 ठीक है। ये क्या है बच्चों, क्योंकि आपको पता है कि इनके पास बहुत सारी ओवरी है, बहुत सारा टेस्टीज है, ठीक है, ध्यान से समझो। अगर मैं बात कर रही हूँ सेल्फ फर्टिलाइजेशन की, क्रॉस होता तो अटैच होते, अभी सेल्फ है तो क्या करेंगे, इनके पास मेल पेनिस जैसा स्ट्रक्चर होता है जिससे ये अपने स्पर्म्स को रिलीज कर देते हैं, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे, जिससे ये क्या करेंगे, अपने स्पर्म्स को फीमेल पार्ट में रिलीज कर देंगे और फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। It is a self fertilization और इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ठीक। So this is the oviduct, this is testis and this is the male penis, this is the genital pore. Genital pore जो है it is responsible for the removal of the larva, ठीक है। नाउ डेवलपमेंट की बात करती हूं मैं, ठीक है, ध्यान से समझे इस बात को। डेवलपमेंट अगर मैं बात करूं कि विकास कैसा है इसका, ठीक है, सो डेवलपमेंट जो है बच्चों ईदर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, ठीक है। डायरेक्ट डेवलपमेंट मैंने आपको क्या पढ़ाया था बच्चों, डायरेक्ट डेवलपमेंट में बेटा मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर आपके पास लार्वा स्टेज होती है और तो इसे कहते हैं डायरेक्ट डेवलपमेंट, और जब लार्वा स्टेज नहीं होती तो इसे इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, ठीक है। क्या बोला मैंने, गलत बोला मैंने। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब होता है लार्वा स्टेज होती है। कभी कभी क्या होता है, स्लिप ऑफ टंग हो जाता है, ठीक है, तो ठीक है यार, कभी कभी इंसान से गलती हो जाती है, ठीक है। तो अगर लार्वा स्टेज नहीं होगा तो it is a direct development, और अगर होगा तो it is the indirect development, ठीक है। इनडायरेक्ट होके बाईपास होके जा रहे हो आप, ठीक है। अब शिप्रा तिवारी कंसेप्ट पॉइंट में देखिए, ठीक है, larva of sheep liver fluke, very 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 important, ठीक है। तो ये जो लिवर फ्लूक जो होता है बेसिकली it is it will infect the sheep sheep and snail, ठीक है, ओके। तो ये जो वॉर्म होते हैं ये लिवर पर सबसे ज़्यादा अटैक करने वाले वॉर्म्स होते हैं, ठीक है। तो how many larva found in the, how many larval stage found in the sheep liver fluke बच्चों बताओ मुझे कितने लार्वल स्टेज। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, लार्वा है तो कौन सा डेवलपमेंट है, लार्वा है तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, सीधी सी बात है ना यार, ठीक है। तो larva forms of the sheep liver fluke बताइए मुझे कितने होते हैं। एक होता है मिरासीडियम, मिरासीडियम सबसे एडवांस टाइप का लार्वा होता है, ठीक है, क्योंकि उनके पास सीलिया होते हैं, ये तैर सकते हैं, और ये जो है इन्फेक्टिव स्टेज है स्नेल की, ठीक है। तो अगर स्नेल बीमार है तो उसमें कौन सा प्रकार का लार्वा आप ढूंढ पाएंगे, मिरासीडियम, ठीक। स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया, मेटासर्केरिया, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सा है, miracidium, called as miracidium. Sporocyst, कौन सा सिस्ट, स्पोरोसिस्ट। एक है रेडिया, दिल दिया किसको दिया, रेडिया, ठीक है। दूसरा है सरकेरिया, सरक जाओ, ठीक है, सरका लो खटिया, it is called as cercaria. और मेरी मत सरकाओ, it is called as मेरी खटिया और मेटासर्केरिया, ठीक है, ओके। सरकेरिया जो होता है इसके पास टेल होती है और ये फ्रीली स्विम कर सकता है। मेटासर्केरिया जो है ये गोट या शीप को इन्फेक्ट करता है। तो miracidium larval stage will infect the snail and metacercaria will infect the goat. अब ये है क्या, it is the larval stage, ठीक है। इतनी लार्वल स्टेज होती है लीवर फ्लूक जब शीप के अंदर घुस जाता है उसके लाइफ साइकिल में। अब समझने में थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा डिफिकल्टी हो सकती है, इसलिए मैंने आपको छोटा सा, छोटा सा तो नहीं है पर फिर भी मैंने आपके लिए एक छोटा सा लाइफ साइकिल बना रखा है, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से देखना तो चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। लार्वल स्टेज में भी इससे क्वेश्चन ना आए, पर मैं आपको बताऊँ प्लेटेहेलमिन्थ्स के लार्वा से कई बार मैंने क्वेश्चन देखा है, तो उसको ध्यान से देखना, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले अपन लोग क्या, ये आपके NCERT में नहीं भी होगा, पर अगर आप मे बी लार्वा का हो, ठीक है, पर नहीं भी होगा तो थोड़ा सा आप देख लेंगे तो कंसेप्ट आपका अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सो सपोज that कि अच्छा, ह्यूमन बीइंग भी हो सकता है शीप की जगह, ठीक है। सो सपोज that कि ह्यूमन बीइंग है, ठीक है, ये गाय है और ये जो है शीप है, गोट है, ओके। नाउ इसके बाद इन लोगों ने क्या किया, ठीक है, लीवर फ्लूक का zoological name is Fasciola hepatica and Fasciola is the gigantica, ठीक है। Fasciola hepatica is called as liver fluke and one of the largest worm of और flat worm is the Fasciola gigantica, ठीक है। सो सपोज that कि आ, क्या हुआ कि दोनों ने क्या किया, एक्सक्रीट किया, ठीक है, इनने गोबर एक्सक्रीट किया और इनने क्या किया वो तो आप जानते ही है, ठीक है। तो जब एक्सक्रीट किया तो सबसे पहले बाहर निकले अंडे, ठीक है, क्या निकले, अंडे। किसके अंडे निकले मुझे बताइए? सबसे पहले अंडे निकले लीवर फ्लूक के। किसके अंडे निकले? Liver fluke which is the Fasciola hepatica, ठीक है, फेशियोला गोला गोला और हिपैटिका मतलब लीवर, ठीक है। तो अंडे निकले पर अंडे के ऊपर अभी कोई कवर नहीं था, ठीक है। पर जैसे ही अंडे कहाँ आएंगे, वाटर फ्लो में आएंगे, वैसे ही इन अंडों के ऊपर एक कवर बन जाएगा ताकि इसको नदी, तालाब, पानी, टेम्परेचर, ओला गोला कोई बिगाड़ ना सके, ठीक है। उसके बाद थोड़े देर के बाद, ठीक है, ध्यान से समझो, थोड़े देर के बाद क्या होगा मुझे बताओ। थोड़े देर के बाद कवर के ऊपर आपको छोटे छोटे से सीलिया दिखाई देने लगेंगे। आई बात समझ में? कवर के ऊपर आपको छोटे छोटे से सीलिया दिखाई देने लगेंगे ताकि वो पानी में आसानी से मूव कर सके। It is called as miracidia larva. कौन सा लार्वा कहलाता है भैया साहब? Miracidia larva. अब पानी में कौन रह रहा है? पानी में रह रहा है स्नेल। पानी में कौन रह रहा है मेरे प्यारे बच्चों? पानी में रह रहा है स्नेल, ठीक है। अब ये जो लार्वा है ये स्नेल के अंदर घुस जाएगा, ठीक है, पेनिट्रेट कर जाएगा। कैसे पेनिट्रेट कर जाएगा? ऐसे पेनिट्रेट कर जाएगा कि भैया इनके पास अटैचमेंट का पावर है ना, इनके पास अटैचमेंट का पावर है तो ये आसानी से घुस जाएंगे। घुस गए। अब ये जो है, जो मिरासीडियम जो घुसा अंदर, वो किस किस स्टेज में कन्वर्ट होगा? स्पोरोसिस्ट एक लार्वा स्टेज, ठीक है, फिर उसके बाद रेडिया एक लार्वल स्टेज, सरकेरिया एक लार्वल स्टेज। सरकेरिया में मैंने आपको थोड़ी देर पहले क्या पढ़ाया था कि इसके पास टेल होती है, तो देखो टेल है कि नहीं है। तो जैसे ही स्नेल के अंदर घुसे, they will convert और they will change the larval stage. सबसे पहले स्पोरोसिस्ट, फिर रेडिया, फिर सरकेरिया, ठीक है। तो सरकारी लोग खटिया जाड़ा लगे, पर जो सरकेरिया है वो इनको जाड़ा लगवाएगा अभी थोड़ी देर में, हम लोग भी हैं इसके अंदर। अब उसके बाद सरकेरिया स्नेल के अंदर से, ध्यान से समझना, ठीक है, अब क्या करेगा, free swimming cercaria encyst on the aquatic vegetation, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से समझना कि जैसे ही स्नेल के अंदर पूरी लाइफ साइकिल हो गई, अब स्नेल क्या है वो भी एक्सक्रीट करेगा। एक्सक्रीट करेगा तो कहाँ करेगा भैया, पानी पे, जो पौधे पानी में उगते हैं उन्हीं में एक्सक्रीट करेगा ना, क्योंकि पानी पौधे पे ही तो चल रहा है ऊपर वो, ठीक है, तो वहां पे एक्सक्रीट करिया। जब एक्सक्रीट किया तो इसके ऊपर अभी कोई कवरिंग नहीं है, तो हो सकता है कि ये मर जाए, तो दन्न से अपने ऊपर एक सिस्ट बना लेता है। क्या बना लेता है? सिस्ट, ताकि इसको कोई बहा ना सके, डैमेज ना कर सके, कोई खा ना सके, देख ना सके, मतलब खतरा ना हो। तो जैसे इसके ऊपर सिस्ट बनेगी, इसके ऊपर क्या बनेगी, सिस्ट बनेगी, it will converted into the metacercaria, ठीक है। अब सिस्ट किसके ऊपर बनी हुई है भैया? सिस्ट बना ली उनने खट से, पौधे के ऊपर वो सिस्ट पड़ा हुआ है। अब सिस्ट क्या है ना, सालों सालों तक, चार महीने, छह महीने, साल भर, दो साल, तीन साल तक पत्तियों के ऊपर पड़ा रह सकता है। और फिर भैया ऐसा है कि खाने में अपन बाज तो आते नहीं है, खाना तो जब मनुष्य को खा ले, हम खाने तो मैडम आप बहुत बड़ी बात बता रही हैं, ठीक है। उसके बाद वो जो वेजिटेशन है वो बाजारों में आ जाता है, ठीक है, ठीक है, बाजारों में आ गया और आपके जो है तो पत्तियां कौन खा गया, शीप खा गई, गाय खा गई, और वो जो सिस्ट है वो आपके अंदर पहुंच गया। जब वो सिस्ट टूटा, जैसे ही उसको फेवरेबल कंडीशन मिली, अब उनको समझ में आया, आओ बताते हैं यक्कू तुम्हें, तो जैसे उनको लगा कि अब हमारा टाइम आ गया है, वो सिस्ट को तोड़कर बाहर आ जाएंगे और एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब ये एडल्ट जो है, ध्यान समझना, ये एडल्ट शरीर के अंदर क्या प्रोड्यूस करेंगे, अंडे। और फिर जब हम लोग डिफिकेशन करेंगे, ठीक है, पूप बाहर निकालेंगे, पॉटी जाएंगे, तो सारे अंडे फिर से बाहर आ जाएंगे और ये लाइफ साइकिल चलता रहेगा। तो एग विल, पहले एग जो बाहर निकला कवर नहीं था, फिर एग में कवर हुआ, कवर में सीलिया लगे तो मिरासीडियम, मिरासीडियम स्नेल के, मिरासीडियम पानी में था, पानी में स्नेल होता है, स्नेल के अंदर चले गए। तीन लार्वल स्टेज बनी, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया। सर्केरिया में टेल होती है, पर अब वो क्या हुआ कि भैया सर्वाइव करना है तो अपने ऊपर सिस्ट बना लेता है, it is called as metacercaria. पानी वाले खाना या कोई भी वेजिटेशन करते हैं उसमें ये आ सकता है, तो स्नेल तो कहीं भी चलते हैं, जहां भी चलेगा वहां हो जाएगा। जैसे ही अपन ने वेजिटेबल खाया, जैसे ही अपन ने क्या किया भैया, शीप ने खाया, गाय ने खाया, वो हमारे अंदर पहुंच जाएंगे and they will converted and they will develop into the adult, ठीक है। एडल्ट ने फिर अंडे देगा और अंडे फिर हम बाहर निकालेंगे। So this is the larval stage and the life cycle of the Fasciola hepatica और the liver fluke, ठीक है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं Taenia solium, very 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 important, ठीक है। Larval stage of the Taenia solium, ठीक है, वो फेशियोला हेपेटिका लीवर फ्लूक के लार्वल स्टेज थे, ठीक है। सबसे पहला कौन सा था मुझे बताइए? सबसे पहला अपना था मिरासीडियम, सीलिया वाला, फिर स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया और लास्ट में metacercaria. Metacercaria is the encystment form of the cercaria, ठीक है। नाउ टीनिया सोलियम, इसे हम पोर्क टेपवर्म भी कहते हैं, जो कि पोर्क को खाने से आता है। इसकी तीन लार्वल स्टेज होती है, ऑन्कोस्फीयर, हेक्साकेंथ एंड सिस्टीसर्कस, ठीक है। How many larval forms found into the Taenia solium मेरे प्यारे बच्चों? Number one is the oncosphere, number two is the hexacanth, number three is the cysticercus. थोड़ा सा इसका लाइफ साइकिल भी देख ही लो, अब तुम्हारा मन है तो। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलो आ जाओ, देखो ध्यान से समझना ना, बिल्कुल जहां नजर हटाओगे दुर्घटना घट जाएगी। फिर मुझे मत बोलना कि मैडम ये लार्वल स्टेज कहाँ से आते हैं, ठीक है। सो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है, सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं इस वाले नंबर वन स्टेज से, ठीक है। नाउ देखो क्या होता है। सबसे पहले होता क्या है कि आ, क्या खाता है पिग। पिग आपको पता है, मुझे ये नहीं बताना पड़ेगा कि सुअर क्या खाता है, क्या खाता है पता है ना, ठीक है। तो वो कैप्रोफैगस होता है, वो किसी का भी स्टूल खा सकता है, खासकर ह्यूमन बीइंग का, ओके। कोई भी कंटामिनेटेड सड़ी बड़ी चीज़ें, सब्जी वब्जी भी खा लेता है, ठीक है। नाउ उसके बाद जैसे ही पिग ने खाया, ठीक है, तो how many larval forms in the Taenia solium, oncosphere, hexacanth and cysticercus.
Now oncosphere hatch move to the striated muscle, ठीक है। तो अभी अपन लोगों ने खा लिया, ठीक है। खाने के बाद अभी ऑन्कोस्फीयर, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से समझना, ठीक है। या तो मैं सीधे सीधे कौन से स्टेज से शुरू करती हूँ तो आपको और ज़्यादा यहाँ से शुरू करते हैं। सपोज that कि ह्यूमन ने इन्फेक्टेड पोर्क खाया। इन्फेक्टेड पोर्क का मतलब ये है कि कभी भी अगर आपको पोर्क में वाइट वाइट डॉट्स दिखते हैं ना बच्चों, कभी भी अगर आपको वाइट वाइट डॉट्स या पिंकिश अजीब से डॉट दिखे पोर्क में, अगर आप लोग इंजेस्ट करते हो तो, तो अगर आप लोग ऐसा करते हैं तो उसे कभी भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि वो इन्फेक्टेड है। और अगर इन्फेक्टेड तो था, माशाअल्लाह अपन ने उसको पकाया अलग नहीं, तो जब पकाओगे नहीं तो इन्फेक्टेड जो पोर्क होगा वो आपके शरीर में पहुंच जाएगा, ठीक है। उसके बाद जब वो पहुंचा, देन सिस्टी सर्कस स्टेज पे वो हमारे शरीर के अंदर पहुंचता है। सिस्टी सर्कस जो, अ, स्टेज होती है वो सिस्टी सर्कस लार्वल स्टेज हमारे अंदर पहुंची, एंड जैसे वो हमारे अंदर पहुंची वो किस में कन्वर्ट हो गई भैया साहब, वो, अ, कन्वर्ट हो गई एडल्ट में। किस में कन्वर्ट हो गया? एडल्ट में। So which stage we ingest, ठीक है, which stage we ingest, we ingest the cysticercus stage. और जैसे ही वो अपने अंदर पहुंची, इंटेस्टाइन में आई, हुक्स एंड सकर से अटैच हो गए, उनको ये समझ में आ गया कि मेरा लक्ष्य तो यहीं आना था। वो फटाफट वहां से अटैच होकर न्यूट्रिशन लेना शुरू कर दी, ठीक है, और अपने प्रोग्लॉटिड्स को, सेगमेंट्स को बढ़ाते गई, बढ़ाते गई, बढ़ाते गई, और दोनों बड़े बन गए, बीस मीटर तक के हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सो यहाँ पे लिखा है मैं produce proglottids with eggs gravid and detach, ठीक है। तो वो मैंने मैं आपको बताया था कि जो पुराने वाले होते हैं उसमें फर्टिलाइज एग बनते जाते हैं पीछे पीछे और वो डिटैच होते रहते हैं। In this process is called as apolysis. जो डिटैच हुआ प्रोग्लॉटिड वो हम जो है बाहर निकाल दिए थ्रू द एनस, बाहर निकाल दिया थ्रू द पूप, ठीक है, पॉटी के थ्रू बाहर निकाल दिया। अब आपके प्रोग्लॉटिड्स और एग्स, क्योंकि प्रोग्लॉटिड्स में फर्टिलाइज एग है भैया, वो प्रोग्लॉटिड्स इज द सेगमेंट भी हो सकता है, मे बी प्रोग्लॉटिड से एग बाहर भी आ जाए, कोई टेंशन नहीं है। तो प्रोग्लॉटिड्स और एग्स को हम लोगों ने एक्सक्रीटा के थ्रू बाहर कर दिया, ठीक है। ग्रेविड प्रोग्लॉटिड, ग्रेविड प्रोग्लॉटिड मतलब सेगमेंट्स, ठीक है। अब ये प्रोग्लॉटिड एग को ध्यान से समझना, ये ग्रेविड प्रोग्लॉटिड को किसने खाया? पिग ने खा लिया, ठीक है, ओके। जैसे ही पिग ने खाया, then the fertilized egg suddenly और इमीडिएटली कन्वर्टेड इनटू, इमीडिएटली तो कुछ नहीं होता है लाइफ साइकिल में, धीरे धीरे होता है, ठीक है। It will converted into the oncosphere, ठीक है, ओके। ये ऑन्कोस्फीयर लार्वा स्टेज जो होता है, ये जो ऑन्कोस्फीयर लार्वल स्टेज होता है, ये ऑन्कोस्फीयर लार्वल स्टेज चला जाता है striated muscles of the pork और उन्हें जाकर इन्फेक्ट करने लगता है। And this type of pork is called as measly pork. Which type of pork? Measly pork कहते हैं।
नाउ जैसे ही वो मसल के अंदर रहेंगे they will make the encyst, ठीक है, सिस्ट बना लेते हैं अपने ऊपर। It is called as hexacanth, it is called as hexacanth. और मसल्स के अंदर cysticercus will converted into the hexacanth. Hexacanth larva जो है, अब जैसे आप पकाओगे नहीं, कुछ पकाओगे नहीं और फिर उसको दम से खा लोगे, तो अब तुम्हारा हेक्साकेंथ जो है, जो which is the encysted larval stage, cyst, cysticercus के ऊपर सिस्ट बना दो तो it is called as hexacanth. आई बात समझ में? सिस्टी सर्कस के ऊपर आपने क्या बनाना है, सिस्ट बना दो तो it is called as hexacanth. और उसके बाद फिर गपक लो, आई बात समझ में? फिर क्या कर लो, खा लो। जब तुम फिर खा लोगे तो फिर तुम्हारे अंदर आ गए। अब जैसे हेक्साकेंथ लार्वा जैसे पहुंचा, आ गए हम अपने फेवरेट एनवायरनमेंट में, सिस्ट को तोड़ देंगे and then again they will converted into the adult. So this is the life cycle of the Taenia solium, where there are two hosts. Number one is the, uh, number one is what? Number one is pig and number two is the human being. ठीक है, आई बात समझ में? तो अगली बार जब खाना पकाएं, ठीक है, तो ये याद रखिएगा भैया, ये याद रखना मेरे बच्चों कि कभी भी, अ, बिना पका हुआ खाना नहीं खाना चाहिए, क्योंकि अगर आप, अगर आप ऐसा करते हैं भैया तो ये बहुत ही गलत बात होती है। ठीक है, सो यहाँ पर प्राइमरी होस्ट है ह्यूमन और सेकेंडरी होस्ट है पिग। ठीक है, ओके, अब मेरी बात को ध्यान समझो। टीनिया सोलियम जो है इसकी दो स्पीशीज बहुत फेमस है, ये टीनिया सोलियम एक टीनिया सैजिनाटा। टीनिया सोलियम जो होता है, अ, इसे हम आर्म्ड, अ, क्या कहते हैं, टेपवर्म कहते हैं, क्योंकि इनके पास चार, अ, सक-, हुक्स होते हैं और, अ, चार सकर्स होते हैं और रो ऑफ हुक्स होती हैं। अब पर जो टीनिया सैजिनाटा जो कि भैंसों और गायों में इन्फेक्शन करता है, लाइफ साइकिल इसी टाइप से है, ठीक है, तो इनमें कोई हुक्स नहीं होते पर सकर्स चार होते हैं, सकर्स दो, दो होते हैं शायद, ठीक है। इन्हें आप कहते हैं अनआर्म्ड टेपवर्म, ठीक है। Unarmed tapeworm is Taenia saginata, armed tapeworm is Taenia solium. So this is all about the reproductive system and the life cycle of so many worms. So I hope you learned and enjoyed the video. It is very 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 important video. Next class में मिलते हैं एक नई चीज़ के साथ। तब तक घर पे रहो, सेफ रहो, बहुत बेहतरीन चीज़ पढ़ाई, बार बार देखो। See you in the next class. Thank you so much.